पूर मंतरी अजीद पवार गुट के नेता बाबा सिद्धिकी की मुंबई में हत्या कर दी गई सोशल मेडिया पर डावा के अच्वाराय के हत्या लॉरंस विश्णोई गैंग ने की पुलीस के जौन्स की सुई भी लॉर्स विश्णोई गैंक की तरफ ही जवा रही है इसी बीच बाबा सिद्की के बेटे विधाय जिशान सिद्की के सगल बंगले में उपमोखी मतरे डेविन फर्ड नवीज से मुलाखात करने पहुंचे जिसके बाब जशान सिद्की के रहसमई ढंक से एक ट्विटर काफी बारल हो रहा है जिस पर काफी प्रतिक्रिया आ रही है जशान सिद्की डेविन फर्ड नवीज सुशल मीडिया पर एक पोस्ट किया इस पोस्ट को लेकर काफी चर्चा हो रही है उन्होंने एक्स पर ये तहसमई पोस्ट लिखी ये पोस्ट के संदर में और क्यों की गई ये साफ नहीं लेकिन इसके क्या माइने निकाले जा रहे हैं दरसल जशान सिद्धिकी ने लिखा कि not all that is hidden sleeps nor all that is visible speaks इसका मतलब है कि जो छीपा है वो सब सो नहीं चुआता ना ही जो दिखाई देता है वो बोलता है सूत्रों ने बनाए कि शिंदे इस सरकार में ग्रिव भाग समाल रहे फ़र नवीज ने क्राइम ब्रांच के अधिकारियों के मौजूद्गी में बांदरा इस्ट के विधाये को जानकारी दे जो शान ने इस मामले में नयाय की गुहार लगाई है विश्णोई गैंग से जुड़े कोछ लोगों ने सोशल मीडिया पर दावा किया है ये बावा सिद्गी के हत्यास ले की गए क्योंकि वो सलमान खान के करीबी दोस्त थे पुलीस ने इस मामले में अब तक 9 लोगों को अरेश्ट किया इनमें से 5 गिरफतारियां शुकरवार को पडोसी राइगर जुले के पनवेल और करजत में की गई शापे मारी के बात की गई वहीं आपको बता दें बीते दिनों आरोपियों में से एक आरोपिय ने ये दावा किया था कि सिद्गी कोई अच्छे वेक्टी नहीं थे उनका दाव इबराहिम से ही कनेक्शन था अगर उनकी हबत्या भी कर दी गई तो इसमें गलत क्या हुआ पलाल जशान सिद्गी ने जो पोस्ट किया है इसको लेकर कई मतलब निकाले चुआ रहे हैं और ये रहसमें पोस्ट काफी वारल हो रहा है इसका आगे क्या मतलब निकलता है ये तो आने वाले वक्त पर ही साफ हो पाएगा लेकिन जिस तरीके से जशान सिद्गी ने फढ़नवी से मुलाखात कि उसके बाद ये पोस्ट किया काफी चर्चा में शाया हुआ है इस पर आपकी राय क्या है बताएगा